हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल में। और आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ chole की रेसिपी, जो कि बनाएंगे हम एकदम अलग अंदाज में और बनेगा बहुत ही ज़्यादा टेस्टी। तो फ्रेंड्स, इसके लिए वीडियो के एंड तक बने रहें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि सारी नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे ले लिए हैं मैंने chole, जो कि मैंने पाँच से छः घंटे के लिए भिगो के रख दिए थे। जब भी chole बनाए तो उन्हें कम से कम पाँच से छः घंटे के लिए भिगो के ज़रूर रखें। और अगर भूल गए हैं इन्हें भिगोना तो कम से कम दो घंटे के लिए इन्हें गर्म पानी में भिगो के रख दें। और यहाँ पे मैंने प्रेशर कुकर लिया है, प्रेशर कुकर में सभी छोलों को डाल देंगे और छोलों के साथ डालेंगे यहाँ पे खड़े मसाले। यहाँ पे मैंने एक तेज पत्ता लिया है, दो लिए हैं लौंग, साथ ही लिए हैं दो काली मिर्च और लिया है यहाँ पे दालचीनी का टुकड़ा और साथ में डाल देंगे यहाँ पे नमक। तो आधी चम्मच मैंने नमक डाला है, इससे जो chole हैं वो जल्दी ही गल जाएंगे। और यहाँ पे डाल देंगे पानी। पानी उतना ही डालें जितना chole भीग सके। तो बस अब लगाएंगे हम कुकर का ढक्कन और ढक्कन लगाने के बाद जो है कम से कम पाँच से छः सीटी लगा देंगे। पहली सीटी हाई फ्लेम पे और उसके बाद मीडियम टू लो फ्लेम पे सीटी लगाएंगे। और यहाँ पे जो है सीटी आ चुकी है पहले, उसके बाद गैस का फ्लेम लो कर देंगे और यहाँ पे सभी सीटी आ चुकी है। तो अब जो है गैस बंद कर देंगे और कुकर को ठंडा होने देंगे। ठंडा होने के बाद जो है कुकर का ढक्कन खोलेंगे और ये देखिए जो chole हैं ना हमारे वो अच्छे से गल चुके हैं। तो इसके लिए चेक भी कर लेंगे कि जो chole हैं वो गले हैं या नहीं है, थोड़े गर्म हैं, लेकिन ये देखिए जो chole हैं एकदम गल चुके हैं। तो बस अब जो है इन्हें इस तरीके से हम थोड़ा सा इन्हें मसल देंगे ताकि जो ग्रेवी है वो थोड़ी गाढ़ी बने। छोलों को इतना भी मत मसल दीजिएगा कि बाद में chole के दाने नज़र ही ना आए। तो अब करेंगे इन्हें बनाने की तैयारी। तो इसके लिए कढ़ाई में तेल डालेंगे और तेल को कर लेंगे गरम। और जैसे ही तेल गरम हो तो यहाँ पे डालेंगे एक चम्मच जीरा और साथ में डालेंगे दो लाल मिर्च सूखी हुई और इन्हें तेल में 10 सेकंड के लिए पका लेंगे। आप चाहे तो यहाँ पे खड़े मसाले और डाल सकते हैं, लेकिन मैं नहीं इस्तेमाल कर रही हूँ। और यहाँ पे मैंने लिया है प्याज और लहसुन का पेस्ट। तो मैंने यहाँ पे जो है दो मीडियम साइज़ प्याज लिए थे और साथ में लिए थे लहसुन की कलियाँ। तो इसका जो है मैंने पेस्ट बना लिया है। तो अब जो है प्याज को भून लेंगे जब तक कि इसमें अच्छा सा कलर ना आ जाए। यहाँ पे प्याज को अच्छे से भूनना है। अगर प्याज भुना हुआ नहीं रहेगा तो एक तो कलर नहीं आएगा सब्जी में, दूसरा जो है खाते वक्त प्याज का कच्चापन लगेगा मुंह में, तो इसलिए प्याज को अच्छे से भूनें। और यहाँ पे देखिए प्याज भुन चुका है। तो मैंने यहाँ पे डाला है डेढ़ चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च, साथ में डाला है आधी चम्मच हल्दी पाउडर और इन सबको जो है प्याज के साथ पका लेंगे दो से तीन मिनट के लिए। इससे जो है कलर अच्छा आएगा। साथ में यहाँ पे मैंने डाला है टमाटर की प्योरी। तो मैंने यहाँ पे जो है दो टमाटर लिए थे जिसकी मैंने यहाँ पे प्योरी बना ली है।
तो प्याज और टमाटर को जो है कम से कम दो से तीन मिनट के लिए पका लेंगे मीडियम टू लो फ्लेम पे। और जब दो से तीन मिनट हो जाए तो यहाँ पे डालेंगे नमक स्वाद अनुसार, एक चम्मच डालेंगे धनिया पाउडर और एक चम्मच डालेंगे यहाँ पे Garam masala. ध्यान रहे कि नमक हमने उबालते टाइम भी डाला था तो उसी हिसाब से जो है नमक का इस्तेमाल करें और इसे तब तक भून लेंगे जब तक कि इसमें से तेल सेपरेट ना हो जाए। यहाँ पे मसाला भूनते हुए मुझे जो है पाँच से छः मिनट हो चुके हैं। तो यहाँ पे देखिए मसाला हमारा अच्छे से भून चुका है। तो अब यहाँ पे डालेंगे हम उबले हुए छोले। तो मैंने यहाँ पे देखिए सभी छोलों को जो है कढ़ाई में पलट लिया है और उसके बाद जो है इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और मिक्स करने के बाद यहाँ पे जितनी आपको ग्रेवी चाहिए तो उसी हिसाब से जो है आप पानी का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे जो है एक कटोरी पानी का इस्तेमाल करा है और पानी डालने के बाद जो है इसे अच्छे से एक बार मिक्स कर लेंगे। और जब मिक्स कर लें तो इसे कम से कम पाँच से सात मिनट के लिए जो है मीडियम टू लो फ्लेम पे जो है पकने देंगे। और जब पाँच से सात मिनट हो जाए तो इस तरीके के जो है बुलबुले आने लगेंगे। तो बस उसके बाद जो है यहाँ पे मैं डाल दूँगी एक चम्मच कसूरी मेथी जो कि मैंने भून रखा था। तो भून के ही यहाँ पे जो है कसूरी मेथी का इस्तेमाल करें, इससे जो टेस्ट है बहुत अच्छा आएगा, साथ ही कलर भी। तो बस मिक्स करने के बाद जो है इसे दो से तीन मिनट के लिए जो है ढक के पका लेंगे और दो से तीन मिनट बाद ये देखिए ग्रेवी का जो कलर है हुआ है ना चेंज एकदम। तो बस इसे एक बार मिक्स कर लेंगे और इसमें करेंगे अब एक मैजिक। तो इसके लिए जो है मैंने यहाँ पे दो टेबलस्पून घी लिया है, तो इसे गर्म कर लिया था और यहाँ पे डाले हैं मैंने दो हरी मिर्च जो कि मैंने लंबे में बीच में से कट कर लिया है और डाला एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च और इसे मिक्स करके जो है ना हम छोलों में डाल देंगे। और छोलों में डालने के बाद जो है इसे मिक्स कर लेंगे, इससे जो कलर है ना बड़ा अच्छा आएगा। और अब मैं यहाँ पे डाल दूँगी बारीक कटा हुआ हरा धनिया और इसे मिक्स कर लूँगी और गैस को कर दूँगी बंद। और अब जो छोलों को है ना आठ से दस मिनट के लिए ढक के रख देंगे। उसके बाद कलर देखिएगा कितना अच्छा आता है। और ये देखिए आठ से दस मिनट बाद ये देखिए बने हैं ना छोले एकदम गजब के। जो भी छोले देखे वो ललचा जाए। तो जो तेज़ पत्ता है उसे निकाल लेंगे। और ये देखिए लग रहा है ना देखने में एकदम लाजवाब। तो अब करते हैं इसे सर्व। तो फ्रेंड्स आप इस रेसिपी को घर पे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। साथ ही मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरी रेसिपी कैसे लगी। और रेसिपी पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, फ्रेंड के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा और सब्सक्राइब करना तो ज़रूर ज़रूर कीजिएगा। तब तक के लिए टाटा, बाय बाय।